ASLI MARD। अरब देश की बात है। एक राजा था, उसके बड़े ठाट बाट थे, उसके पास किसी चीज की कमी न थी। एक दिन वो राजा लड़ाई पर गया। उसके पास खाने पीने का सामान इतना था कि उसे लादने के लिए तीन सौ ऊंटों की जरूरत पड़ी। दुर्भाग्य से वो दुश्मन से हार गया और बंदी बना लिया गया। उसके पास उसका रसोइया खड़ा था। राजा ने कहा, मुझे भूख लगी है, कुछ खाने को तैयार कर दो। रसोइये के पास मांस का एक टुकड़ा बचा था। उसने उसे देगची में डालकर उबलने को रख दिया। कहीं कुछ साग सब्जी मिल जाए तो अच्छा होगा, ये सोचकर वो खोज में निकल पड़ा। इतने में कुत्ता वहां आया। मांस की गंध से उसने अपना मुंह देगची में डाल दिया। संयोग से देगची में उसका मुंह अटक गया। उसने मुंह निकालने की बहुत कोशिश की। जब मुंह न निकाला तो देगची को लेकर ही वो वहां से भागा। राजा ने यह दृश्य देखा तो जोर से हंस पड़ा। पास में एक संतरी खड़ा था। उसने राजा की हंसी सुनी तो उसे बड़ा अचरज हुआ। उसने कहा, आप इतनी मुसीबत में हैं तब भी हंस रहे हैं, क्या बात है? राजा ने जवाब दिया, मुझे यह सोचकर हंसी आ रही है कि कल तक मेरे रसोई के सामान को ले जाने के लिए तीन सौ ऊंटों की जरूरत होती थी, अब उसके लिए एक कुत्ता ही काफी है। किसी ने ठीक ही कहा है कि सुख में तो सभी खुश रहते हैं, लेकिन असली मर्द तो वो है जो मुसीबत में भी हंस सके।